हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मैं हूं मेहनाज और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं
स्पॉन्जी rasgulle की रेसिपी।
मैंने यहाँ पे colourful rasgulle बनाए हैं आज। इसके लिए मैंने यहाँ पर 1.5 लीटर गाय का दूध लिया है, काउ मिल्क। आप चाहें तो बफेलो मिल्क ले सकते हैं, बट उसमें बहुत ज़्यादा फैट होता है, से rasgulle बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पे मैंने दो लेमन लिए हैं, हम इनको अच्छे से इनका रस निकाल लेंगे। हमें ये बहुत ज़्यादा दबा दबा कर इनका रस नहीं निकालना है, नहीं तो इनका कड़वा सा फ्लेवर भी इसमें आ जाता है। अब हम इसको छान लेंगे छन्नी से ताकि इसकी सीड्स अलग हो जाएं। और हम इसको चेक करेंगे कि हमने जो नींबू का रस निकाला है वो कितने टेबल स्पून है। तो यहाँ पे ये दो टेबल स्पून नींबू का रस है। हम इसमें दो टेबल स्पून पानी मिलाएंगे और ये हमारा दूध फाड़ने का मिक्सचर एकदम रेडी है। तो चलिए हम सबसे पहले दूध को अच्छे से बॉईल कर लेते हैं। यहाँ पे जो मैंने दूध लिया है ये दूध कच्चा था, तो ये देखिए दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और हमने दूध के बर्तन को स्लैब पे रख लिया है। अब हम इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और इसके बाद इसमें मिक्सचर डालना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें नींबू का मिक्सचर डालना स्टार्ट कर दिया है। हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें मिक्सचर मिलाएंगे। कभी-कभी क्या होता है सारा मिक्सचर भी डालना पड़ता है दूध फाड़ने के लिए और कभी आधे मिक्सचर से भी दूध फट जाता है। तो यहाँ पे मैंने सारा मिक्सचर दूध फाड़ने के लिए इसमें डाल दिया है और दो मिनट के अंदर अंदर ये देखिए दूध कितनी अच्छी तरह से फट गया है और इसका छेना कितना अच्छा छेना निकला है इस दूध में। पानी एकदम अलग है और छेना एकदम अलग हो गया है। चलिए अब हम इसको एक मसलिन क्लॉथ के ऊपर छान लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक मसलिन क्लॉथ बिछा दिया है, इसके ऊपर मैंने यहाँ पे छेने को अच्छी तरह से छान लिया है। इसमें जो ये पानी निकलता है, आप इस पानी का इस्तेमाल आटा गूंदने में या किसी भी सूप को बनाने में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम छेने को अच्छे से नॉर्मल वाटर से धो लेंगे ताकि इसमें जो नींबू की खटास आ गई है वो खटास इसमें से निकल जाए। यहाँ पे देखिए मैंने इसको पानी से अच्छी तरह से धो लिया है और इसमें नींबू का जो भी टेस्ट था वो निकल गया है। तो अब हम इस कपड़े को हाथों की सहायता से इसमें से जो एक्स्ट्रा वाटर है उसको निकाल देंगे। इस तरह से हमें इसको निचोड़ना है। हमें छेने को बहुत ज़्यादा टाइटली नहीं निचोड़ना है क्योंकि हमें एकदम ड्राई छेना नहीं चाहिए। अब हम इसको आधे घंटे के लिए अपने सिंक के नल के ऊपर लटका देंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए।
आप छेने को बहुत ज़्यादा ड्राई ना करें, ड्राई करने से भी rasgulle ख़राब हो जाते हैं। मैंने यहाँ पे दो कप चीनी ली है, इसमें तीन कप पानी डाला है। अब हम यहाँ पे शुगर सिरप बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हमें यहाँ पे चीनी को अच्छे से पानी में घोल लेना है। जब चीनी इसमें अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगी तब तक हमें इसको पकाते हुए चलाना है। हम यहाँ पे rasgulle पकाने के लिए चाशनी बना रहे हैं। जब तक हमारी चाशनी बनती है तब तक हम छेना चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारे छेने से जितना भी एक्स्ट्रा वाटर था वो सब निकल चुका है। अब यहाँ पे हम इसका आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो अब हम छेने को अच्छी तरह से मथेंगे हथेली की सहायता से। इस वाले एरिया से हमें छेने को अच्छी तरह से रगड़ कर इतना ज़्यादा पतला करना है, जैसे एक आटे का डो होता है, हमें इसका उस तरह से एक डो बना लेना है, एकदम सॉफ्ट डो। तो हम इसको अच्छी तरह से मथेंगे कम से कम तीन से चार मिनट के लिए। और उसके बाद हमने इसमें एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर मिला दिया था और फिर हमने इसको दो मिनट के लिए और अच्छे से मथ लिया है। तो ये देखिए हमारे rasgulle बनाने के लिए छेना एकदम तैयार है। तो हम चाशनी को चेक कर लेते हैं। मैंने चाशनी में यहाँ पे एक टेबल स्पून दूध डाल दिया है ताकि चाशनी में जितना भी गंदगी है वो सब बाहर निकल जाए। तो मैंने यहाँ पे जितनी भी चाशनी में गंदगी थी वो दूध फटने की वजह से बाहर आ गई है और उसको मैंने निकाल दिया है। अब हम इस चाशनी में से आधी चाशनी को एक डोंगे में करके अलग रख लेंगे। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारे rasgulle एकदम मीठे बनके तैयार हों। अब हम जो चाशनी बची है इसमें एक जग भर के पानी डालेंगे। हमें यहाँ पानी इसलिए एक्स्ट्रा लेना है ताकि rasgulle अच्छी तरह से उसमें घूम के अच्छे से फूल पाएँ। तो अब हम यहाँ पे छेने के चार पीस कर लेंगे और हम हर पीस में अलग-अलग कलर का फूड कलर डालेंगे। हम यहाँ पे colourful rasgulle बना रहे हैं तो कलर तो हमें इस्तेमाल करना ही है। तो मैंने यहाँ पे orange food colour, yellow food colour और ग्रीन फूड कलर का इस्तेमाल किया है और एक पीस हम वाइट ही रखेंगे। तो हर पार्ट में से यहाँ पे दो दो rasgulle बनके तैयार हो जाएंगे। तो चलिए हम फूड कलर को अच्छी तरह से छेनों में मिक्स कर लेते हैं। आपको इस तरह से फूड कलर को छेने में मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए ये फूड कलर अच्छी तरह से छेने में मिक्स हो गया है और हमारे जितने भी फूड कलर थे हमने सबको मिक्स कर लिया है। अब हम rasgulla बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आप एक पीस को उठा के हथेली के बीचों बीच रखिए और हल्के हल्के हाथों से इसको आप ऐसे राउंड करिए। हमें बहुत ज़्यादा टाइटली इसको नहीं दबाना है। आप बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से गोल गोल घुमाते हुए rasgulla बना लीजिए। ये देखिए आपको इसी तरह से सभी rasgulle बना के तैयार कर लेने हैं एकदम हल्के हाथों की सहायता से। आप ज़्यादा टाइटली ना दबाएं, नहीं तो rasgulle ख़राब हो सकते हैं। ये देखिए हमारे rasgulle बनके एकदम तैयार हैं और कितने अच्छे कलर के rasgulle बनके तैयार हो गए हैं। तो यहाँ देखिए हमने जो चाशनी में एक्स्ट्रा पानी डाला था उसके बाद इसमें अभी तक उबाल नहीं आया है। जैसे ही इसमें उबाल आएगा हम इसमें rasgulle डालना स्टार्ट कर देंगे।
तो यहाँ पे पानी में उबाल आ गया था, मैंने यहाँ rasgulle डाल दिए हैं। हम एक एक करके सभी rasgulle इसमें डालेंगे। एक साथ आप सारे rasgulle ना डालें, इससे पानी का टेम्परेचर डाउन हो जाता है और rasgulle बहुत बार फट जाते हैं चाशनी में जाने के बाद। ये देखिए, जिस तरह से मैं रसगुल्लों को इसमें डाल रही हूँ, आपको इसी तरह से डालने हैं। अगर आप अंगूठे और उंगली की सहायता से डालेंगे तो rasgulle जो हैं दब जाते हैं। और अब यहाँ पर रसगुल्लों को पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। हम एक बार चेक करके देखते हैं कि ये कैसे दिख रहे हैं। तो ये देखिए, जो rasgulle हैं उनका साइज़ एकदम डबल हो चुका है फूलकर। अब हम रसगुल्लों को यहाँ पे पलट देंगे ताकि rasgulle दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से स्पॉन्जी हो जाएं। ये देखिए कितने बड़े rasgulle हो गए हैं, एकदम डबल साइज़ हो गया है इन रसगुल्लों का। हमने जो बॉल्स डाली थी ये उनसे डबल है। तो हमारे जो rasgulle हैं वो अच्छी तरह से फूल रहे हैं। इसका मतलब ये है हमारा जो मिक्सचर बना था वो एकदम परफेक्ट था। तो अब हम इसका लिड लगा देंगे। हमने यहाँ पे सभी rasgulle पलट दिए हैं। हम लिड लगाने के बाद कम से कम 10 से 12 मिनट के लिए रसगुल्लों को दोबारा पकाएंगे ताकि rasgulle अच्छी तरह से अंदर तक पक जाएं और एकदम इनमें बहुत अच्छे से एयर पॉकेट आए और ये एकदम स्पॉन्जी बन के तैयार हो। तो ये देखिए हमारे rasgulle एकदम रेडी हैं बनकर, ये सब एकदम डबल साइज़ के हो चुके हैं। तो अब हमें यहाँ पे रसगुल्लों को एक शॉक देना है ताकि जो हमारे rasgulle हैं वो इसी शेप में रहें, ये श्रिंक ना हो और अंदर से टाइट ना हो, एकदम स्पॉन्जी रहें। इसलिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में बहुत सारे आइस क्यूब्स डाल दिए हैं और ठंडा एकदम फ्रिज का चिल्ड पानी लिया है। इससे पहले हम रसगुल्लों को इस चिल्ड वाटर में डालेंगे। इससे क्या होता है, जो रसगुल्लों का कुकिंग प्रोसेस है एकदम से स्टॉप हो जाएगा और rasgulle अपनी शेप चेंज नहीं करेंगे, एकदम उसी शेप में रहेंगे जिस शेप में से हमने बर्तन से बाहर निकाले हैं। और ये अच्छे से ठंडे होकर भी इनके अंदर के जो एयर पॉकेट्स हैं वो कम नहीं होंगे और ये बिल्कुल उतने ही स्पॉन्जी रहेंगे जितने स्पॉन्जी ये आपको पैन में दिख रहे थे। सभी rasgulle नीचे बैठ गए हैं, इसका मतलब ये है rasgulle एकदम अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इनको इस बाउल से निकालकर दूसरे वाले बाउल में डालेंगे। तो हम इन रसगुल्लों को अच्छे से निचोड़ लेंगे ताकि जो इनमें ये नॉर्मल वाटर आ गया है फीका वाला, ये निकल जाए और शुगर सिरप में जाने के बाद ये अच्छे से शुगर सिरप को एब्जॉर्ब कर पाएँ। तो मैंने सभी रसगुल्लों को निचोड़कर शुगर सिरप में डाल दिया है, जो मैंने स्टार्टिंग में ही पैन से आधा शुगर सिरप निकाल लिया था। इससे हमारे rasgulle एकदम मीठे रहेंगे। ये देखिए रसगुल्लों को मैंने पाँच घंटे के लिए ढककर रख दिया था और हमारे जो rasgulle हैं वो अच्छे से उन्होंने चाशनी को एब्जॉर्ब कर लिया है। ये देखिए हमारे rasgulle कितने स्पॉन्जी बन के तैयार हुए हैं। इन्होंने कितना ज़्यादा शुगर सिरप एब्जॉर्ब किया है। ये देखिए जब मैं इसको दबा रही हूँ तो उसमें से कितना ज़्यादा शुगर सिरप निकल रहा है, लेकिन rasgulla फिर भी फट नहीं रहा है। और जैसे ही मैं उसको वापस शुगर सिरप में डाल रही हूँ वो एकदम से अपनी शेप वापस ले रहा है। इसका मतलब ये हमारे rasgulle बहुत अच्छे बन के तैयार हुए हैं। इनके अंदर जो एयर बबल्स आए हैं उनसे इनका स्पॉन्ज एकदम परफेक्ट है, जैसा हमने चाहिए था। तो हमारे rasgulle एकदम बनके रेडी हैं, आप इनको ज़रूर बनाएं। ये खाने में बहुत टेस्टी थे और ये देखिए कितने अच्छे और एकदम बड़े-बड़े rasgulle बनके तैयार हुए हैं। आप rasgulle बनाते टाइम कुछ बातों का ध्यान रखिए तो आपके rasgulle भी इसी तरह से एकदम डबल साइज़ के बनेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे काउ मिल्क का इस्तेमाल करें, क्योंकि काउ मिल्क में फ़ैट बहुत कम होता है और बफेलो में बहुत ज़्यादा होता है। बफेलो मिल्क के rasgulle कभी भी बहुत अच्छे से स्पॉन्जी नहीं बन पाते हैं। अगर आपके पास काउ मिल्क नहीं है तो आप नॉर्मल टोन्ड मिल्क यूज़ कर सकते हैं जो मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। और दूसरा, जब आप छेने को निचोड़ रहे हैं तो आपको उसको इतना ज़्यादा नहीं निचोड़ना है कि वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाए और इतना कम भी नहीं निचोड़ना है कि वो बहुत ज़्यादा गीला रह जाए। आपको एकदम नॉर्मल छेना रखना है, तभी आपके rasgulle जो हैं एकदम स्पॉन्जी बन के तैयार होंगे। अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके rasgulle भी एकदम स्पॉन्जी बन के तैयार होंगे।
आप इसको बनाएं और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कि मैं आपके लिए कौन सी नई रेसिपी बनाऊं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।